Hello everyone, welcome back to Tina classes. आज हम डिस्कस करेंगे super TET practice set 2, जिसमें टॉपिक होगा भारत का भूगोल। क्वेश्चन फर्स्ट, निम्न में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे निकटस्थ है? Option A Jabalpur, option B Ahmedabad, option C Ujjain, option D Varanasi. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option A Jabalpur. Question second, Bharat में कन्याकुमारी की अवस्थिति है। ऑप्शन ए भूमध्य रेखा के दक्षिण में, ऑप्शन बी कर्क रेखा के उत्तर में, ऑप्शन सी मकर रेखा के दक्षिण में, ऑप्शन डी भूमध्य रेखा के उत्तर में। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी भूमध्य रेखा के उत्तर में। क्वेश्चन थर्ड, निम्न नगरों में से कौन कर्क रेखा के सबसे नज़दीक है? Option A Imphal, option B Agartala, option C Aizawl, option D Raipur. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option C Aizawl. Question fourth, 80 degree पूर्वी देशांतर और कर्क रेखा का मिलन बिंदु है। Option A Andhra Pradesh, option B Maharashtra, option C Uttar Pradesh, option D Madhya Pradesh. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D Madhya Pradesh. Question fifth, निम्न देशांतरों में से कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा कहलाता है? ऑप्शन ए 87 डिग्री 30 मिनट पूर्वी, ऑप्शन बी 85 डिग्री 30 मिनट पूर्वी, ऑप्शन सी 84 डिग्री 30 मिनट पूर्वी, ऑप्शन डी 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 85 डिग्री 30 मिनट पूर्वी। क्वेश्चन सिक्स, भारतीय मानक समय की यामोत्तर नहीं गुजरती है। Option A Andhra Pradesh, option B Chhattisgarh, option C Maharashtra, option D Uttar Pradesh. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। I hope आपने गेस किया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर है option C Maharashtra. Question seven, भारतीय मानक समय निम्न स्थानों में से किसके समीप से लिया जाता है? Option A Prayagraj Naini, option B Lucknow, option C Meerut, option D Muzaffarnagar. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें।
आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए प्रयागराज नैनी। द्वीप के साथ भारत की समुद्री सीमा बनाता है। Option A great channel, option B Coco channel, option C आठ डिग्री चैनल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी आठ degree channel. Question nine, nine degree channel किसके बीच स्थित है? कावारत्ती तथा मिनिकाय के बीच, option A. Option B Amin द्वीप तथा कावारत्ती के बीच, ऑप्शन सी कार निकोबार तथा ग्रेट निकोबार के बीच, ऑप्शन डी अंडमान तथा निकोबार द्वीपों के बीच। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए कावारत्ती तथा मिनिकाय के बीच। क्वेश्चन टेन, गुजरात के सबसे पश्चिमी गांव और अरुणाचल प्रदेश के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित वालांगू के समय में कितने घंटे का अंतराल होगा? ऑप्शन ए एक घंटा, ऑप्शन बी दो घंटा, ऑप्शन सी तीन घंटा, ऑप्शन डी चार घंटा। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी दो घंटा। क्वेश्चन इलेवन, भारत में सबसे पहले निम्न में से किस राज्य में सूर्य दिखाई देता है? Option A Mizoram, option B Assam, option C Arunachal Pradesh, option D Nagaland. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option C Arunachal Pradesh. Question twelfth, निम्न में से कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? Option A Ujjain, option B Rohtak, option C Avanti, option D Kurukshetra. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A Ujjain. Question thirteen, Durand line किसके साथ भारत की सीमा निर्धारित करती है? Option A Tibet, option B Myanmar, option C Afghanistan, option D Mongolia. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं।
आई होप आपने कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option C Afghanistan. Question 14, 82 degree 30 minute पूर्वी देशांतर भारत के कितने राज्यों से गुजरती है? ऑप्शन ए 5 राज्य, ऑप्शन बी 6 राज्य, ऑप्शन सी 8 राज्य, ऑप्शन डी 9 राज्य। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने गेस कर लिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी 6 राज्य। क्वेश्चन 15, कर्क रेखा और भारत की मध्याह्न रेखा साढ़े बयासी डिग्री थर्टी मिनट किस राज्य में एक दूसरे को काटती हैं? Option A Uttar Pradesh, option B Madhya Pradesh, option C Odisha, option D Chhattisgarh. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर सकते हैं। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है option D Chhattisgarh. Question 16, Bharat के निम्न राज्यों में से किसकी तटरेखा सबसे लंबी है? Option A Gujarat, option B Maharashtra, option C Andhra Pradesh, option D Kerala. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने किया होगा। तो इसकी करेक्ट आंसर होगा option A Gujarat. Question 17, Uttar Pradesh की सीमा रेखा कितने राज्यों से मिलती है? Option A 9, option B 7, option C 8, option D 6। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस कर लिया होगा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 8। क्वेश्चन 18, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं सम्मिलित है। ऑप्शन ए हरियाणा का भाग, ऑप्शन बी पंजाब का भाग, ऑप्शन सी राजस्थान का भाग, ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश का भाग। आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने अपने आंसर गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान का भाग। क्वेश्चन 19, भारत के निम्न केंद्र शासित प्रदेशों में से कौन क्षेत्रफल में सबसे बड़ा है? Option A Chandigarh, option B Lakshadweep, option C Daman एवं Diu, option D Andaman and Nicobar. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D Andaman and Nicobar. Question 20, निम्न में से भारत के किस राज्य की सीमा म्यांमार से उभयनिष्ठ नहीं है? Option A Assam, option B Nagaland, option C Arunachal Pradesh, option D Mizoram. आप सभी अपने आंसर्स को गेस कर लें। आई होप आपने गेस किया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Assam. Thank you for watching.